हेलो दोस्तों आप सबका स्वागत रिउनिक लप्टिप्स चैनल पर और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी ओल पर कर दो और अगर आपको मेरे साथ परसनली कॉल पर बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करो वहाँ पर आपको सारे कॉलिंग से डिलेटेड डीटेल्स मिल जाएंगे और ये एक पेट कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जेस भी मैं वहाँ पर बता दूँगी और इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में देखे रखा है जब हमको ये बात पता होता है कि वो जो इनसान है जो हमारा पार्टनर है वो हमसे बात नहीं करना चाहता है या फिर बात नहीं करना चाहती है लेकिन फिर भी हम खुद को रोक में बाते हैं फिर भी हम उसको कॉल करते हैं मैसेजेस करते हैं और इससे क्या होता है न वो जो इरिटेट हो जाता है या फिर इरिटेट हो जाती है लेकिन ऐसा हम क्यूँ करते हैं दोस्तों आज हम इसी के बारे में जानेंगे सबसे पहले तो हम खुद की जो इमोशन है उस पे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं हम उस इनसान को बहुत ही जादा प्यार करते हैं और इसी वज़े से हम अपने इमोशन को रोक नहीं पाते हैं और हम खुद को भी रोक नहीं पाते हैं चाहकर भी रोक नहीं पाते हैं क्योंकि हम उस इनसान के साथ एटाच रहना चाहते हैं और इसी वज़े से हम धेर सारा कॉल्स करते हैं और इससे क्या होता है वो जो इंसान है जो और लेड़ी आपको इग्नोर करता है या फिर इग्नोर कर रही है वो और भी जादा आपको इग्नोर करने लगता है और इस बात से हमको बहुत ही ज्यादा हर्ट होता है क्योंकि वो जो इंसान है वो हमारी दुनिया है और हम उस इंसान तक पहुँचने के लिए बहुत सारी कोशिशे करते हैं बहुत ज्यादा ही एफर्ट्स लगाते हैं और ये जो हमारी सारी कोशिशे हैं, सारे efforts हैं ये उनके लिए irritation के कारण बन जाते हैं तो क्या करें ऐसे situation में और हम ऐसे में क्यों खुद को रोक नहीं पाते हैं क्यों हम अपने emotion पे control नहीं कर पाते हैं सबसे पहले इसका जो reason है आज हम उसके बारे में जानेंगे इसका जो main reason है दोस्तो हम क्या करते हैं नजर रखते हैं अपने partner पे कि वो कहां पे online है, कब तक online है, true caller में check करते हैं कि कहां पे busy है call पे, तो ये सब आपको नहीं करना है क्योंकि जैसे ही आप ये सब करने लगते हो ना, तो आप और ज्यादा hurt होते हो और इसी वज़े से आप खुद को रोक नहीं पाते हो, और उसको calls करते हो, messages करते हो और उसका जवाब भी वो नहीं देता है, और तब और ज्यादा आप hurt हो जाते हो और और ज्यादा आप उसको messages करने लगते हो कि क्यों मुझी ignore कर रहे हो मेरे message का क्यों नहीं reply कर रहे हो वगेरा वगेरा तो ऐसा बिल्कुल ना करे ठीक है आपको stop करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको उसको नजर रखने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आपको खुद भी पता होता है कि जितना आप उसको follow करोगे जितना आप नजर रखोगे उतना ही आपको hurt होगा ठीक है तो जिस time पे आप उससे बात करते हो, जिस time पे आप उससे chat करते हो उस time को आप किसी और चीज़ों में involved करो, अपने आपको उस time पे कुछ और करो आप game खेल सकते हो या फिर कुछ और course आप join कर सकते हो, कुछ ऐसा काम कर सकते हो जिस time पे आप बात करते थे partner से, जिस time पे आप chat करते थे उस टाइम पे आप कुछ और कर सकते हो ऐसे अपने टाइम को आप डाइवर्ट करो किसी और चीज में ठीक है क्योंकि जितना आप कोशिश करोगे जितना आप ये ट्राई करोगे न कि आप उससे बात करो आप उसके साथ जुड़े रहो उतना ही आपको हर्ट होगा उतना ही वो इंसान आपको नापसंद करने लगेगा कि इसका अच्छा किया मैंने इसको इग्नोर करके अच्छा किया मैंने इससे बात ना करके क्योंकि इसको और कोई काम नहीं है इसको सिर्फ एगी काम है वो है मुझे follow करना, मुझे call करना और मुझे messages करना तो ऐसा मत करो, खुद के उपर काम करो खुद को बहतर बनाओ क्योंकि जितना आप किसी के लिए रोगे, जितना आप किसी के लिए तरपोगे न, जितना आप किसी के लिए loyal रहोगे, एक सच्चा इनसान रहोगे न, इनसान आपकी ये सारी quality को कभी नहीं समझेगा, मेरे दोस्त कभी आपको value नहीं करेगा इनसान उसी इनसान के लिए रोता है उसी इनसान को पसंद करता है जो एक winner होता है तो हमेशा ये बात याद रखना कि वफा दिखा के या फिर प्यार महबबत से या फिर loyal होके आप किसी का दिल नहीं जीत सकते आप तब किसी का दिल जीत सकते हो जब आप खुद एक winner बनोगे तो ये बात हमेशा याद रखना और अपने उपर काम करना अपने आपको बहतर ज़रूर बनाते रहना ठीक है किसी काम प्यार